नमस्कार, Tpv News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रुपल शर्मा। आइए रुक करते हैं खबरों की ओर।
राजनगर थाना क्षेत्र में राष्ट्रीय राजमार्ग आठ पर पीपरडा चुंगी नाके के पास गुजरात से यात्रा में निकले बस में सवार युवकों ने डंपर चालक व खलासी पर जानलेवा हमला कर दिया। हमले में खलासी के सिर पर गहरी चोट आई है। फिलहाल पुलिस ने आधे युवकों को हिरासत में ले लिया है। घटना के बाद कई लोग मौके पर एकत्रित हो गए और बस को रुकवा दिया। विवाद बढ़ने पर बस से कई यात्री नीचे उतर गए। फिर राजनगर थाने से एएसआई दशरथ सिंह मैं पुलिस जाब्ते घटनास्थल पर पहुंचे और हमलावर आधा दर्जन युवकों को हिरासत में ले लिया। बताया जा रहा है कि बस में 60 यात्री सवार थे जो तीन दिवसीय यात्रा पर निकले थे।
कई
इधर से आ रहे थे, हमारा आगे वाला डंपर से सीटी निकल हल्का, तो ये बस वाले ने आगे लगा के रोक के पैसेंजर उतर के मार दिया।
ये कौन है बस वाले?
गुजराती।
किससे मारी आपको?
वो नीचे उतर के पहले उस ड्राइवर को मारा था, उस ड्राइवर को हम छोड़ाने गए तो मेरे भी मार दी।
सूरतगढ़ में भवन निर्माण मिस्त्री मजदूर यूनियन इंटक की बैठक राष्ट्रीय मजदूर Congress इंटक शाखा श्री गंगानगर के जिला अध्यक्ष श्याम सुंदर शर्मा की अध्यक्षता में विश्वकर्मा मंदिर सूरतगढ़ में संपन्न हुई। बैठक में सूरतगढ़ तहसील के मिस्त्री मजदूर यूनियन के सदस्यों ने भवन निर्माण मिस्त्री मजदूर यूनियन के जिला अध्यक्ष मंगत राम दायमा, जिला कार्यकारी अध्यक्ष रमजान भाटी, इंटक के वरिष्ठ नेता बाबूलाल नाडिया व जिला महामंत्री चिमनलाल का माला पहनाकर स्वागत किया। बैठक में जिला अध्यक्ष श्याम सुंदर शर्मा ने संबोधन में बताया कि हमारे इंटक यूनियन भवन निर्माण मिस्त्री मजदूर यूनियन सूरतगढ़ तहसील के भवन निर्माण में कार्य करने वाले मजदूरों को केंद्र सरकार की ई श्रम व राज्य सरकार के श्रम विभागों में पंजीकृत कराने में सहयोग करेगी। पाली जिले के मारवाड़ जंक्शन के सवराड़ गांव में एक युवक शराब के नशे में 60 फीट गहरे कुएं में गिर गया। गनीमत रही कि कुएं में पाँच छह फीट ही पानी था, ऐसे में वह डूबा नहीं। पुलिस ने ग्रामीणों की मदद से करीब आधे घंटे के भीतर युवक को बाहर निकाला। बताया जा रहा है सोजत रोड सवराड़ गांव निवासी तेईस साल का पप्पू राम शराब के ठेके से शराब खरीद एक खेत में दोस्तों के साथ बैठकर शराब पी रहा था, जिसके बाद वह खेत में बिना बाउंड्री के करीब साठ फीट गहरे कुएं में जा गिरा। यह देख उसके दोस्त भी घबरा गए। सूचना पर ग्रामीण मौके पर पहुंचे और पुलिस को सूचना दी। ग्रामीणों की मदद से उसे बाहर निकाला गया। कुएं से निकलने के बाद पुलिस उसे हॉस्पिटल ले गई और उपचार शुरू करवाया। रायला के रांस में 10 महीनों से जला हुआ ट्रांसफार्मर कई शिकायतों के बाद नया लगाया गया, जिसके बाद ये नया ट्रांसफार्मर भी खराब निकला। सीताराम रेबारी ने बताया कि 10 महीने पहले गांव में ट्रांसफार्मर जल चुका था, जिसके बाद बिजली विभाग के चक्कर लगाने पर पहले खंभे तो बदले गए, परंतु ट्रांसफार्मर नहीं लगाया गया। जिसके बाद 26 नवंबर को ईरांस में प्रशासन गांव के संग अभियान में शिकायत के बाद ट्रांसफार्मर बदल दिया गया, पर वे भी खराब है। ट्रांसफार्मर लाने के किराए के लिए भी किसानों को बारह सौ रुपए देने पड़े थे, तब जाकर ट्रांसफार्मर बदला गया।
ऐसे में बिजली नहीं होने से किसान काफी परेशान हैं। चोमू शहर के मोरिजा रोड पर स्थित Congress कार्यालय में 12 दिसंबर 2021 को Congress पार्टी की Jaipur में होने जा रही महंगाई हटाओ महारैली को लेकर पूर्व विधायक भगवान साय सैनी के नेतृत्व में Congress कार्यकर्ताओं की बैठक आयोजित हुई। पूर्व विधायक सैनी ने बताया कि महंगाई के खिलाफ 12 दिसंबर को दिल्ली में होने वाली रैली अब Jaipur में होगी। रैली को Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी, पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सहित अन्य Congress नेता संबोधित करेंगे। इस रैली में चोमू विधानसभा से 5000 कार्यकर्ता ले जाने का लक्ष्य है।
बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Tpv News.